नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है या कैसे टू यूजीव चैनल पर दोसे आपर अगर आपके पैन कार्ड में आपका यहापर जन्मतिती गलत हो गया है किसी भी रीजन की वज़े से और ऐसे में हापर आप 2021 में अपने मोबाइल फोन की मदद से अपने पैन कार्ड म में घर बैठे मोबाइल फोन की मदद से अपने डेट आप बर्थ को इजली चेंज करके सही डेट आप बर्थ अपना कर सकते हैं तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया लाइक करने चैनल पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब करके बल आ एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा तो आपको परशान होने की जरूरत नहीं है सिंप्ली आप लोगों को उसी लिंक पर टैप करना है जिसके पाद आप यहाँ पर डारेक्ट यूटी आई पैन के यहाँ पर डारेक्ट ऑफिशिल वैबसाइड पर पहुँच जाने वा देगा from pencard onlineард apply करने के लिए यहाँ पर हमें य नीचे की तरफ आना है क्योंकि हमें change and correction करना है तो यहाँ पर हमें तीसरा option दिखाई देगा Sen and correction in pencard click to apply तो हमें यहाँ पर connection करना है अपने Date of Birth में तो जिसकेन्द हाँ video check पर टैप करना है जैसे हम इस पर टैप करते हैं हमारे सामने एक और नया वेब पेज ओपेंड होगा जहाँ पर हमें तीन ओप्शन दिखाई देंगे apply for change correction in pen card detail एपर second option दिखाई देगा regenerate online pen application एपर last option दिखाई देगा download blank change correction request form pdf अगर आप यहापर form का pdf डाउनलोड करना चाते हैं उसे print करवाना चाते हैं तो आप यहापर third option पर click कर साते हैं लेकिन यहापर हम online change करना चाते हैं paperless सारी चीज़ों को हम करना चाते हैं तो जिसके लिए अपर हमें पहले वारे option को select कर लेना है apply for change correction in pen card detail जैसे हम इस पर टैप करते हैं दोस्तों आपर हमारे सामने UTI के तरफ से एक और नया page open हो जाएगा यहापर दोस्तों आप लोगों को दिखाई देगा application for change correction in pen card अब दोस्तों यहापर दिखिए आपको सारी चीज़ों को बहुत ध्यान से करना होगा सबसे पहले दिखिए आपको यहापर दो options दिखाई देंगे एक दिखाई देगा physical और यहापर एक दिखाई देगा digital जो की paperless होने वाली है सारी चीज़े तो हमें आपर सभी चीज़ों को paperless करना है तो यहापर हमें second वाले option को select कर लेना है उसके बाद आप नीचे की तरफ हमें तीन options और दिखाई देंगे जिसे कि आपको पढ़ने की जरूद नहीं है लेक नहीं के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा pen number इंटर करने के लिए जो की permanent account number होता है तो यहाँ पर हमें simply tap करके अपने pen number को इंटर कर लेना है इंटर करने के बाद आप नीचे की तरफ हमसे दो option दी गए हैं जिसमें से हमें एक option select करना है बोत physical pen card and in pen card हमें चाहिए य यहाँ पर मैं बोत physical pen card and in pen card में select कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर हमें submit वाले option पर tap करना है जैसी आप submit पर tap करते हैं आपके सामने एक और option आएगा जहाँ पर आपको दिखाई देगा re-enter pen number आपको फिर से pen number को इंटर करना होगा तो यहाँ पर आपको इंटर करके ok प आपको save कर लेना है और यहाँ पर आपको ok कर देना है जैसी ok करते हैं यहाँ पर देखे कुछ इस तरीकी का page आएगा जहाँ पर देखे आपको आप बहुत सारे options दिखाई देने वाले हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना personal detail देना होगा जिसमें कि आपको अपना अपर title select करना है last name, first name and middle name enter करना है name would you like to print in pen card जो भी आप name print करना चाते हैं वो आपको enter करना है और यहाँ पर parent detail देना है mother detail अगर आपने दिया था पैदे तो आपको वो दे देना है और जो भी details आपसे मांगे जाएंगे वो आपको देना है जैसे कि आप अपने date of birth को change करना चाते हैं तो आपको यहाँ पर देखे date of birth वाले column में अपने date of birth जो आप नया देना चाते हैं वो आपको यहाँ पर enter करना है इस बात का आपको ध्यान देना है और applicant आधार detail देखी आपको देना आधार number और आधार में जो आपका नाम होगा वो देना है और आपको अपने state को select करना होगा इतनी सारी चीजे कर लेने के बाद यहां पर next page पर आपको यहां पर अपने address detail को डालना होगा उसके बाद order detail मांगा जाएगा फिर उसके बाद आपको कुछ भी काम नहीं करने वाला है तो आप यहां पर दूसरा address देंगे वरना आपको वही address को fill up करना है इसमें उसके बाद आपको यहां पर नीचे की तरफ सीधा आना है यहां पर आपको contact detail अपना select करना होगा जैसे कि यहां पर select isd code मांग रहा है तो यहां पर आपको इंडिया select करना है कुछ इसी तरीके से सारी चीजों को आपको करना है email id देना है mobile number देना है और उसके बाद आपको next step आले option पर tap कर देना है जिसके बाद दोसरा आपको next page पर pen number पर लिखा होगा pen card पर आपके number लिखा होगा वो number आपको यहां पर box में fill up करना है pen one वाले जगह पर इतना करने के बाद यहां पर नीचे की तरफ आपको आना है इस box में आपको अपना name enter करना है उसके बाद यहां पर himself and herself पूछा जा रहा है तो इसमें आपको अपने document select कर लिया है जो कि यहां पर मेरा आधार card होने वाला है इतना करने के बाद है आपको नीचे की तरफ आपको place पूछा जाएगा तो आपको place इंटर कर देना है जहां से भी आप यह सारी कीज़े कर रहे हैं उसके बाद आपको next step वाले option पर tap कर देना है lbxscyh7 अब दोस्त यहां पर बाद में मांगा जाएगा pen proof आपका मांगा जाएगा वो भी आपको upload करना होगा जो कि आपका pen card होने वाला है यहां पर आपको इसमें सारी चीज़ों को select करना होगा जिसमें कि यहां पर सभी में मैं आधार card select करने वाला हूँ तो आप अगर आधार card select करना चाते कर सकते हैं नहीं करना चाते तो आपको list बहुत बड़ी मिल जाएगी आप जो भी select करना चाते हैं कर सकते हैं वहां से बस आपको एक बात का ध्यान देना है कि जो भी आप PDF फाइल मालनी जिसमें upload कर रहे हैं तो वहां पर कोई भी password लगा हुआ नहीं होना चाहिए otherwise यहाँ पर आपके pen card में आपको यहाँ पर एक और reference ID मिल जाने वाला है जिसके मदसे यहाँ पर दिखिए जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर इसी reference नमबर से आप यहाँ पर अपने pen card में address update को लेकर या फिर date of birth के update को लेकर easily check कर सकते हैं कि process कहा तक पहुचा यहाँ पर आपका update हुआ या नहीं दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर UTI के website से easily घर बैटे अपने mobile phone की मदब से easily यहाँ पर अपने date of birth को change कर सकते हैं दोस्तों उमीद करता हूँ आपको आज का वीडियो जुरू पसंद आया होगा दोस्तों अगर आपको वीड दुवन्दी मात्रम